Good morning dear students. So next activity, so next, uh, sorry last video में मैंने आपको एक्टिविटी uh, सिक्स और सेवन करवाया था, कहानी बताई थी आपको एकलव्य की और सचिन तेंदुलकर के बारे में मैंने आपको कुछ जानकारी बताई थी, ठीक है, जो कि उसकी लाइफ और uh, किस तरीके से उन्होंने काफ़ी एक अच्छा क्रिकेटर वो बने, ठीक है, वो हमने डिस्कस किया था लास्ट वीडियो में। तो आज हम क्या करेंगे, एक्टिविटी एट, नाइन और टेन करेंगे। सो, जो एक्टिविटी एट है उसमें मैचिंग दिया हुआ है, ठीक है, ये जो मैचिंग नहीं है ये मीनिंग्स है, ओके। तो ये जो मीनिंग्स है ये आपको अपनी इंग्लिश की नोटबुक में लिखना है, जो कि ये होमवर्क है, ओके, ये आपका होमवर्क रहेगा। ये एक्टिविटी आपको टेक्स्ट बुक में आपको टिक कर लेना है और नोटबुक में ये सब लिखना है मीनिंग्स, ओके। अब पहला दिया हुआ है मैचिंग एंडोर्समेंट, तो एंडोर्समेंट का मीनिंग क्या है, a statement or action which shows that you approve of something. वो आपके एक्शन से, ठीक है, आपकी कार्रवाई से, आपके एक्शन से पता चलता है कि आप कितने ज़्यादा काबिल हो, ठीक है। रिजेक्ट यानी कि कुछ नॉट एक्सेप्ट अ प्रपोजल, ठीक है, यानी कि प्रपोजल को एक्सेप्ट नहीं, नहीं करना, मना कर देना। डिग्निफाइड, तो डिग्निफाइड का आएगा काम, काफ़ी ज़्यादा काम, इम्प्रेसिव और काफ़ी ज़्यादा जो डिजर्व करता है respect, okay, that is the dignified. Next है फेटेड, तो फेटेड आएगा, ओके, फर्स्ट आएगा सेलिब्रेटेड, वेलकम्ड एंड प्रेज्ड, ठीक है, जिसको प्रेज किया जाता है, अप्रिशिएट किया जाता है, okay. Then work ethics, so आएगा rules of behaviour in one's job, okay. Then यानी कि आपको रूल्स जो किस तरीके से बिहेवियर आपका होना चाहिए उस सब के रूल्स एंड रेगुलेशंस जो है, that is the work ethics. Trodden walked, perspective, a particular way of thinking about something, यानी किसी के बारे में कुछ एक सोचना, ठीक, आ, किसी के बारे में पर्टिकुलर थिंक मतलब वे ऑफ थिंकिंग, किस तरीके से आप सोचते हो, that is the perspective. Next last है इनएविटेबल, तो इनएविटेबल आएगा अन सर्टेन टू हैपन और अनअवॉइडेबल, जिसको हम अवॉइड नहीं कर सकते, ओके। सो अभी नेक्स्ट क्या दिया हुआ है इसमें, use any six of the words from A to write some sentences about your favourite sportsman. आप अपने स्पोर्ट्स मैन के बारे में यही सिक्स वर्ड्स को लेकर आप लिख सकते हो। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है, आप अपने, आपका कोई भी स्पोर्ट्स मैन हो फेवरेट, आप उसके बारे में भी ये लिख सकते हो, ठीक है।
So my favourite sportsman is M S Dhoni, यानी Mahendra Singh Dhoni. He has led a dignified lifestyle, यानी कि वो किस तरीके से लाइफस्टाइल जीते हैं, काफ़ी ज़्यादा काम और काफ़ी इम्प्रेसिव भी है और काफ़ी ये रिस्पेक्ट भी डिज़र्व करते हैं, तो उस तरीके से उनका लाइफस्टाइल है। He has a trodden and ever progress path to success, यानी कि वो अपने पाथ यानी कि कदम जो है वो हमेशा उन्होंने अपना प्रोग्रेस में ही आ, जो कदम, ठीक, देखिए यहाँ पे कहा गया है कि ट्रोडन का मतलब होता है वॉक्ड, ओके, ये अपने कदम आगे बढ़कर ये प्रोग्रेस की तरफ और सक्सेस की तरफ चलते रहे। He has, uh, sorry, he follows work ethics and never goes out of track. उन्होंने हमेशा क्या फॉलो किया, वर्क एथिक्स फॉलो किया, हमेशा रूल्स uh, और फॉलो किए, ठीक है, कैसा बिहेव करना चाहिए वो सब एंड, uh, उन्होंने फॉलो किया और कभी भी वो दूसरे कोई गलत ट्रैक पे नहीं गए। He is feted for his perspective to his work. वो हमेशा ही uh, मतलब uh, मतलब कि प्रेस किया गया है, अप्रिशिएट किया गया है उनके काम को और उनके जिस तरीके से उनकी थिंकिंग है काम की तरफ वो भी काफ़ी ज़्यादा ही आ, आ, मतलब welcome किया और अप्रिशिएट करने जैसा है। So he is dedicated to his work, काफ़ी ज़्यादा डेडिकेटेड, काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्किंग पर्सन है टुवर्ड्स his work. Then यहाँ पे आएगा आई की जगह ही आएगा, okay. He rejected many proposals, okay, he rejected many proposals आएगा यहाँ पे, आप प्रपोजल्स लिख देना। He rejected many proposals for satellite, okay, for satellite TV to sorry for live coverage, ठीक है। उन्होंने लाइव कवरेज के लिए आ, जो भी उनको मतलब आ, पैसा दिया जा रहा था, बड़ी रकम दी जा रही, जो प्रपोजल्स उनको दिया जा रहा था ताकि वो लाइव कवरेज कर सके, वो सब उन्होंने रिजेक्ट कर दिया, ओके। Then आप इसके बाद आएगा, ओके, सो नेक्स्ट है he endorsed that someone will try to offer offer a better price, यानी एंडोर्स यानी कि उन्होंने अपने एक्शन से दिखाया आ, कि वो कोई भी अगर उनको अच्छा प्राइस देने का ऑफर करेगा तो वो बिल्कुल ही मतलब वो अप्रूव ही नहीं करेंगे, okay. So that is endorsed, okay. तो इस तरीके से आप अपने मतलब कि सिक्स वर्ड्स को यहाँ से लेकर आप अपने स्पोर्ट्स पर्सन जो भी है स्पोर्ट्समैन है आपका फेवरेट, वो आप अपने वर्ड्स में बना के लिख सकते हो, okay. Now take out next page number twenty five.
Activity 9. Here is an excerpt of an imaginary interview of MS Dhoni after winning the World Cup. ठीक है, अभी मैं ये एम एस धोनी का इंटरव्यू लिया इंटरव्यू लिया गया था जब वो वर्ल्ड कप जीते थे, उसके बाद का ये एक इमेजिनरी इंटरव्यू है, ठीक है, जैसे एक कन्वर्सेशन की तरह ही है ये। So interviewer, congratulations on your historic win, how do you feel. तो यहाँ पे जो इंटरव्यूअर है, जो धोनी का इंटरव्यू ले रहा था, वो क्या कह रहा है कि ये उसको बधाई दे रहे हैं धोनी को, कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपके काफ़ी ही बहुत ही बड़ी हिस्टोरिक विन हुई है, काफ़ी इतिहास एक ऐतिहासिक ये जीत है हमारे लिए, तो आपको कैसा लग रहा है? धोनी धोनी ने कहा इट्स अ वंडरफुल फीलिंग, काफ़ी अद्भुत फील हो रहा है मुझे, काफ़ी अच्छा फील हो रहा है। It was the team spirit which work so well, ये तो एक बहुत ही टीम स्पिरिट यानी टीम यूनिटी की वजह से हो पाया है कि हमने इतना अच्छा काम किया है, इतना अच्छा खेला भी है। Interviewer, you really kept your cool even though it was a close finish, यानी कि आपने अपना सब्र बनाए रखा, आप एकदम ठंडे रहे, काफ़ी पेशेंटली, काफ़ी समझदारी से आपने अपने आप को मतलब कि कूल रखा था, काम रखा था आपने, आ, बल्कि जस्ट हम लोग क्लोज इनफ थे फिर, और आपने फिर भी आपने वो आपका गुस्सा नहीं शो किया किसी की तरफ, ठीक है। So Dhoni, well, Gambhir was a great support at the other end, it's totally the team's effort. अच्छा, तो गंभीर जो है वो काफ़ी ज़्यादा ही बहुत ही अच्छे सपोर्ट रहे हैं हमारे लिए आखिर तक, और इसलिए ये एक पूरा का पूरा टीम एफर्ट की वजह से हो पाया है मुमकिन। Interviewer, congratulations once again Dhoni, thank you. एक और इंटरव्यूअर ने दोबारा धोनी को बधाई दी और धोनी ने कहा शुक्रिया। नेक्स्ट है think of a person whom you admire and would like to interview. अब आपको सोचना है ऐसे पर्सन के बारे में जो आप एडमायर करते हो, जो आपके लिए आइडियल हो पर्सन, ठीक है, उस, उस उनका आपको इंटरव्यू लेना है। तो उसके लिए आपको कुछ सेट ऑफ क्वेश्चंस प्रिपेयर करना है जो आप पूछ सकते हो उनसे, एंड आपको ये पेयर में काम करना है, और वेयर वन इज द जो कि एक इंटरव्यूअर बनेगा और जो दूसरा जो and the other and interviewee and enact a mock interview. और आपको क्या करना है, आप एक इंटरव्यू इंटरव्यूअर हो जो आप फेवरेट पर्सन जो भी आप एडमायर करते हो उसका इंटरव्यू आप ले रहे हो, और दूसरा जो है वो एक इंटरव्यू ही बनेगा, ठीक है, जो आपके हर एक क्वेश्चंस को वो आंसर करेगा। तो आपको एक मॉक इंटरव्यू क्रिएट करना है, लिखना है आपको, ठीक है? जैसे कि कुछ एग्ज़ाम में आपको एक, एक बोलकर ही ओरली वर्बली आपको बोलकर ही मैं बता देती हूँ। जैसे अगर आप लिख सकते हो कि I admire mega star Amitabh Bachchan and I would like to ask him the following set of questions. That is, आप क्या पूछ सकते हो क्वेश्चंस, जैसे कि from whom did you get the inspiration to become an actor, यानी कि आपको किस कहाँ से आपको ये इंस्पिरेशन, ये प्रेरणा मिली कि आप एक बहुत ही आ, आपको एक्टर बनने के लिए, ठीक है। सो, और दूसरे क्वेश्चन से आप ये पूछ सकते हो कि where did you get the training और coaching to become an actor, आपने कहाँ से ट्रेनिंग ली है ताकि आप एक एक्टर बन सको, या whom do you admire and why, और आप किसको एडमायर करते हो और क्यों। Then what effort did you put into to become more successful, और आपने कौन कौन से ऐसे एफर्ट्स डाले ताकि आप और ज़्यादा ही काफ़ी अच्छे सक्सेसफुल एक्टर बने हो। तो इस तरीके से आप अपने आ, खुद एक सेट ऑफ क्वेश्चंस जो है आप वो पूछ सकते हो इन आ, ये जिसको भी आप एडमायर करते हो उनसे आप ये ये क्वेश्चंस जो है वो पूछ सकते हो, ठीक है। तो ये आप सब एक अपने वर्ड से बना के भी लिख सकते हो, जो मैंने कहा आप ऐसे क्वेश्चंस भी पुट आउट कर सकते हो, ठीक है। अब नेक्स्ट एक्टिविटी नंबर टेन, इसमें क्या कहा है, conduct an inter group quiz competition on topics related to sports. आप क्या है एक कंडक्ट कर सकते हो inter group inter group quiz competition, कौन से टॉपिक पे, स्पोर्ट्स के ऊपर आप एक inter group quiz competition arrange कर सकते हो, ठीक है, मतलब कंडक्ट कर सकते हो, और जिसमें थ्री राउंड्स होंगे। पहला राउंड जो होगा जो जनरल क्वेश्चंस होगा, पास राउंड होगा, अगर एक को क्वेश्चन नहीं आया तो दूसरे को पास हो जाएगा, दूसरों को दूसरे को नहीं आया तो तीसरे को, ठीक है। ये एक जनरल क्वेश्चन एंड आंसर्स होगा फर्स्ट राउंड में। सेकेंड राउंड में विजुअल राउंड, यानी कि आपको विजुअली आपको कोई इमेज कोई वीडियो दिखाई देगी, दिखा मतलब दिखाया जाएगा, स्पोर्ट्स के रिलेटेड ही दिखाया जाएगा और जिसको आपको गेस करना है। राउंड थ्री में रैपिड रैपिड फायर राउंड होगा, यानी कि फास्ट फास्ट क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे और आपको फटाफट उसका आंसर्स देने होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप inter group quiz competition conduct कर सकते हो, ठीक है। अपने क्लासमेट्स के थ्रू, अपने फ्रेंड्स के थ्रू आप ये सब कंडक्ट कर सकते हो, ये एक्टिविटी आप ये कर सकते हो, ओके। सो ये था आपका चैप्टर नंबर थ्री स्पोर्ट्स, और यहीं पे ये ख़त्म होता है, फिनिश होता है एक्सप्लेनेशन, ओके। सो इस वीडियो को आप एक बार दोबारा भी देख सकते हो अगर आपको नहीं पता चला है, नहीं समझ में आया तो, ठीक है। तो तब तक के लिए good bye and have a nice day, take care, okay, bye.